Hello friends, welcome to the selection campus. आज का जो एडिटोरियल की जो हेडिंग है वो है Deadly trail. तो ठीक है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसकी पीडीएफ आपको हमारी ऐप पर मिल जाएगी। ऐप का लिंक बचे डिस्क्रिप्शन पर है, वहाँ पे हमारे आपको WhatsApp link, Facebook link, Instagram link, Telegram link सब मिल जाएंगे। कोई डाउट क्लियर करना वहाँ पूछ सकते हैं। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो सही लगे, कुछ समझ आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं Deadly trail. तो ये किस पर बेस है एडिटोरियल, मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ में बता दूं। डेड एक मुंबई का हॉस्पिटल है जिसमें कोविड नाइन्टीन के पेशेंट रखे गए थे, वहाँ फिर से आग लग गई है। ऐसी घटनाएं मुंबई में पहले भी हुई थी बांद्रा साइड में, अब किसी और एरिया में हो गई है। और पहले राजकोट में तो ये सबको आपको पता ही होगा, गुजरात में कितनी बड़ी आग लग गई थी जब लोग बिल्डिंग से जंप कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने बीच में आगे कई फैसले भी सुनाए थे, कुछ रूल्स भी बनाए थे कि हर इंस्टीट्यूशन में, हॉस्पिटल में इस तरह फायर सेफ्टी के लिए कुछ रखा जाएगा। तो ये फिर से ऐसा हो रहा है, तो इस पर बेसी एडिटोरियल है। मैं आपको बता दूं, इस एडिटोरियल को रीड जरूर करिए क्योंकि इसमें vocab के बहुत अच्छे अच्छे आपको वर्ड्स मिलेंगे। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। Deadly, Deadly का मीनिंग क्या होता है? घातक। और अगर इंग्लिश में बात करूं, ऐसी चीज लाइकली टू कोज डेथ, जिससे डेथ हो जाए, किसी चीज को मार दे कोई चीज, ऐसी Deadly. तो Deadly यहाँ पर आपका एडजेक्टिव है। डेड तो मरना होता है, Deadly घातक होता है, है दोनों ही एडजेक्टिव। ट्रेल, ट्रेल का मीनिंग होता है निशान, a series of activity that is left by somebody या समथिंग। जैसे आप किसी का पीछा कर रहे हो शिकार करने के लिए, वो पीछे अपने निशान छोड़ता जा रहा है, उस निशानों को आप चलते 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 उसको पकड़ रहे हो। ठीक है, तो होते हैं निशान। तो ये बड़े घातक निशान छोड़ रही हैं बार बार, ये आग का पकड़ जाना बिल्डिंग्स में और लोगों का मरना। तो किस पर बेस है editorial? On Mumbai COVID nineteen hospital fire. किस पर बेस है? मुंबई का एक जो कोविड नाइन्टीन हॉस्पिटल का वहाँ फायर लग गई है। द मुंबई हॉस्पिटल फायर, जो ये आग लगी है ये हॉस्पिटल में, ये क्या दिखाती है, क्या शो करती है? That India needs to make public safety an absolute value. India को ज़रूरत है पब्लिक सेफ्टी को क्या बनाने की, एक एब्सोल्यूट वैल्यू। एब्सोल्यूट का मतलब कंप्लीट, टोटल। जैसे मैं बोलूँ it is an absolute disaster, complete disaster, एक कंप्लीट वैल्यू देने की ज़रूरत है। ठीक है, इस पर काम करो। बार बार ये चीज़ें हो रही हैं, ये घटनाएं हो रही हैं, हॉस्पिटल में सेफ्टी नहीं रखते, हॉस्पिटल में लोग क्या कर रहे हैं, पैसे के लिए हॉस्पिटल बनाया जा रहा है कि चाहे कितनी भीड़ आ जाए, चाहे पॉपुलर सिटी है, जैसे बहुत ज़्यादा भीड़ भड़ाके वाला एरिया, मेट्रो सिटीज़ हैं, वहाँ पे हॉस्पिटल इस तरह से डिज़ाइन करने चाहिए कि इतने लोग आ गए तो लोग भाग रहे हैं, चाहे इधर उधर जा रहे हैं, तो कोई स्पेस तो हो। पर लोग क्या करते हैं, प्रॉफिट के लिए बनाते हैं बिल्डिंग्स को। तो इस पर बेस बात होगी।
फायर फाइटर्स, फायर फाइटर जो आग वगैरह बुझाते हैं, ठीक है, एक्सटिंग्विश करते हैं। कीप रिमाइंडिंग पीपल, कीप के बाद देखिए I N G लगा के आपको बनाना होता है वर्ब हमेशा, ठीक है। Keep reminding people that fire is a good servant. ये क्या लोगों को दिखा रहे हैं, मतलब बार बार क्या याद दिलाते हैं फायर फाइटर जो आग को बुझाने वाले हैं, that fire is a good servant but a bad master. ये एक फ्रेज की तरह यूज हो रहा है कि फायर एक अच्छा सर्वेंट है लेकिन बुरा मालिक भी है, मतलब you must be careful to use fire wisely, ठीक है, and under control, so it will not hurt you. Fire को अगर आप बुद्धिमानी से यूज़ करोगे, तो केयरफुली यूज़ करोगे तो ये ठीक है, कंट्रोल में रहेगी, नहीं तो ये तो नुकसान पहुंचा देगी। इस फ्रेज का बस इतना सा मीनिंग है। एंड द ब्लेज, ब्लेज का मतलब क्या होता है, ज्वाला कह सकते हो, लार्ज स्ट्रॉन्ग फायर कह सकते हो, ठीक है, तो वक्ती हुई ऐसे स्ट्रॉन्ग फायर बहुत ज़्यादा। तो ये क्या कह रहे हैं इसमें, a blaze that engulfed, engulfed का मतलब होता है to surround and cover something और समवन कंप्लीटली, ऐसे घेर लेना, ठीक है। इंगल्फ के साथ इन प्रीपोजिशन बहुत बार यूज होती है, ठीक है, जैसे आप पैसिव में यूज होता है ये smoke area engulfed the fire, इस तरह का वर्ड यूज होता है, ठीक है। पैसिव में बहुत बाय नहीं लगाते इसके साथ, क्या लगाते हैं, in. The smoke engulfed the area, the area was engulfed in smoke, तो आएगा वर्ड, ठीक है। क्या कह रहे हैं, है तो ट्रांजिटिव, तो आगे ऑब्जेक्ट आएगा पहले। तो ये कह रहे हैं but a bad and a blaze that engulf, जिस ज्वाला ने, ब्लेज ने क्या कर लिया, इंगल्फ कर लिया प्राइवेट कोविड नाइन्टीन हॉस्पिटल, घेर लिया हॉस्पिटल को जो मुंबई बैंडअप एरिया में है थर्सडे नाइट को। कम्स एज, ये सारी बात कम्स सामने आई है as a reminder of how true that axiom is, कितनी सच है ये कहावत। एक्सियोम का मतलब स्टेटमेंट, जिस, जिसको लोग सच मानते हैं, स्टेटमेंट और principle that most people believe to be true, जो सच मानते हैं। तो ये कहावत कितनी सच है बैड मास्टर वाली, जब ऐसा हुआ, ये रिमाइंडर है साफ साफ। एटलीस्ट इसमें क्या हुआ, लगभग nine people died as flames and smoke, no people की डेथ हो गई इसमें, because flames and smoke spread through the, जो फ्लेम्स हैं, फ्लेम्स का मतलब क्या होता है, वो ज्योति होती है जो आग के कारण जलती हुई गैस फैलती है, ठीक है, एंड स्मोक धुआं स्प्रेड थ्रू द फैसिलिटी, फैल गया किसके through, facility housed in a mall. अच्छा, हाउस्ड का मतलब नहीं पता होगा आपको किसी को, फैसिलिटी का भी मीनिंग नहीं, फैसिलिटी का मतलब कई मीनिंग होते हैं। फैसिलिटी प्रोवाइड करवाना एक तो ये होता है, एक फैसिलिटी का मतलब होता है कोई जगह किसी बिल्डिंग में, ठीक है, जहाँ भी कोई एक्टिविटी होती है, जैसे मिलिट्री फैसिलिटी, न्यूक्लियर वेपन्स जहाँ बनते हैं तो वहाँ बोल दिया न्यूक्लियर वेपन्स फैसिलिटी, कोई भी जगह specially in a building where particular activity happens, कोई भी चीज़ जहाँ होती है उस जगह को बोलते हैं, ठीक है। कहाँ से फैल गई, हाउस्ड इन अ मॉल। तो ये कह रहे हैं हाउस्ड, हाउस्ड का मतलब हाउस यहाँ वर्ब है, नाउन भी होता है एक तो हाउस, आप सोच रहे हो कि हाउस तो नाउन होता है जिसका मतलब घर होता है, पर यहाँ हाउस बच्चे वर्ब है जिसका मतलब होता है किसी को जगह देना, to provide space for something, to give someone place to live. जैसे it is difficult to house, it is difficult to house all the people there, सबको जगह नहीं दे सकते यहाँ पे, ठीक है। अब the museum house all this, मतलब कोई भी सामान रखा है म्यूजियम में तो हाउस बोला जाएगा, कंटेन भी कह सकते हैं इसको, ठीक है, कंटेन। तो कह रहे हैं हाउस्ड इन अ मॉल, ये पैसिव की सेंस में यूज हो रहा है। तो जो भी ये प्लेस था मॉल में था, ठीक है, ये मॉल में था। कंटेन का मतलब कंटेन इन अ मॉल, ये सारी जो जगह थी, फैसिलिटी थी, जो ये जगह बना रखी थी हॉस्पिटल को एक मॉल में शिफ्ट कर रखा था। आजकल लोग कर रहे हैं ना, ट्रेन में बना दिया हॉस्पिटल, क्योंकि जो हॉस्पिटल खाली नहीं है, तो इसी तरह बता रहे हैं ये मॉल की तरह में फैसिलिटी थी हॉस्पिटल की। कमिंग सून, ये किसके बाद हुआ है? आफ्टर के बाद वाले हमेशा पहले होती है। After the fire that snuffed out, snuffed out का मतलब किसी को मार देना, स्नफ्ड आउट, ठीक है, टू किल समवन। ज़्यादातर ये आग बुझाते हैं तो स्नफ्ड आउट यूज़ करते हैं, बुझा देना भी होता है इसका मीनिंग, ठीक है। तो क्या कहते हैं, ये किसके बाद हुआ? That snuffed out, snuffed out का मार दिया, lives of infants in Bandra. तो ये बहुत जल्दी हुआ है, जिसमें कई छोटे बेबी हैं जो मारे गए थे बांद्रा में इस आग के कारण। इसके बाद ये इवेंट फिर से हो गया अगेन इन महाराष्ट्र, फिर से महाराष्ट्र में ये जो ट्रेजेडी हुई है, बड़ी खतरनाक सी ये सिचुएशन बनी है। ट्रेजेडी फोकस, क्या फोकस करती है? Attention on the failure to make fire safety. ये साफ साफ इस बात पे फोकस करते हैं कि हमें ध्यान देना होगा जो फेलियर हो रहे हैं to make fire safety a systematic imperative in public buildings. क्या फेलियर हो रहे हैं? फायर सेफ्टी, फायर सेफ्टी को एक सिस्टमेटिक इंपेरेटिव, इंपेरेटिव का मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट, पब्लिक बिल्डिंग्स में फायर सेफ्टी को एक सिस्टमेटिक तरीके से एक ज़रूरी बनाना चाहिए, सेफ्टी को बनाया नहीं जा रहा है, इस चीज़ में फेलियर हो रहा है। सिस्टमिक का मतलब क्या होता है? सिस्टमिक, सिस्टमेटिक नहीं है, ये क्या है? सिस्टमिक। इसका मीनिंग क्या होता है? जिसमें मतलब पूरी बात करें, सिस्टमिक का मतलब रिलेटेड टू और involving whole system rather than some parts, जिसमें सारे सिस्टम की बात आ जाए, पूरे कंप्लीट की। तो ये सेफ्टी को एक कंप्लीट नेसेसिटी बनाना चाहिए। इंपेरेटिव का मतलब होता है बहुत ज़रूरी, it is imperative to do this, बहुत ज़्यादा ज़रूरी, इंपॉर्टेंट, अर्जेंट। तो ये सारे सिस्टम को देखना पड़ेगा पब्लिक बिल्डिंग में जो भी हो रहा है। पब्लिक बिल्डिंग में फायर सेफ्टी है नहीं और लोग आग के कारण मारे जा रहे हैं। देयर इज़ नो क्लैरिटी, कोई भी सफाई नहीं है। वेयर द इन्फर्नो ओरिजिनेटेड, कहाँ से ये इन्फर्नो ओरिजिनेट हुई थी, कहाँ से निकली थी, कोई इस पर क्लैरिटी भी नहीं है। देखो अब इन्फर्नो का मतलब क्या होता है? वेरी लार्ज अनकंट्रोल्ड फायर, जिसे फायर को कंट्रोल ना कर सके उसे बोलते हैं इन्फर्नो। तो ये कहाँ से आई थी असली में आग, इस पर क्लैरिटी नहीं है।
And whether the hospital housed in a commercial building under extraordinary circumstances, extraordinary circumstance for COVID and was equipped for the purpose. अच्छा, तो कह रहे हैं ना इस बात पे क्लैरिटी है आग कहाँ से आई थी, और कह रहे हैं क्या वो हॉस्पिटल जिसे कमर्शियल बिल्डिंग में बनाया गया था, कंटेन किया गया था, हॉस्पिटल को कहाँ था वो कमर्शियल बिल्डिंग में था, स्पेस कहाँ बनाया गया था उसका कमर्शियल बिल्डिंग में, तो उसमें क्या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस प्रोवाइड किए गए थे पेशेंट्स के लिए। इक्विप्ड, इक्विप्ड का मतलब क्या होता है? इक्विप्ड का मीनिंग सिंपल है, to prepare something for a particular task, कि आपको किसी चीज़ से इक्विप किया गया तो आपको सारे टूल्स सब प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है। Having all tools necessary items, जैसे मैं कहूँ we were well equipped for this trip, हमने सारे सामान ले लिए इस ट्रिप पे जाने के लिए, वेल इक्विप्ड हैं हम, सारे टूल सामान जो भी चीज़ें वहाँ चाहिए ले लिए। तो क्या ये हॉस्पिटल उस वेल इक्विप्ड था पेशेंट्स के लिए, पर्पज़ के लिए, ठीक है। तो बिल्डिंग में बना तो दिया आपने। The majority of patients were evacuated, जो बहुत से जो पेशेंट थे उन्हें तो इवैक्यूएट कर लिया गया। इवैक्यूएटेड का मीनिंग क्या होता है, ठीक है, to move people from a dangerous place to somewhere safe place में इवैक्यूएट, निकाल देना, ठीक है। तो बहुत से पेशेंट्स को तो निकाल दिए गए। And admitted majority of patients में देखो वर्ब पेशेंट्स के अकॉर्डिंग आती है, मेजोरिटी का मतलब तो ये होता है लगभग 90% लगा लो, 50 से ऊपर, तो इसे सब्जेक्ट नहीं होता, सब्जेक्ट होता है प्रीपोजिशंस के बाद वाला, इसमें इकलौते ऐसे वर्ड होते हैं। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का टॉपिक हो गया। Were evacuated and admitted to other hospitals, admit कहाँ कर दिया, अदर हॉस्पिटल्स में। ए सोलेटियम, ये सारी बातें अब कह रहे हैं कि चलो मेजोरिटी को निकाल लिया गया, एडमिट कर दिया गया। A solatium, solatium for the families of the victims has been announced by the state government. Solatium क्या होता है बताइए? Solatium money that is given to someone, मुआवजा नहीं कहते भाई 1 लाख देंगे मृत फैमिली को, तो कह रहे हैं solatium for the families of the victims has been announced. अच्छा वर्ड है ये भी देखो, for announce by the state government, state government ने अनाउंस कर दिया, महाराष्ट्र की मुंबई जो भी गवर्नमेंट है उद्धव ठाकरे जी की, उन्होंने कर दिया भाई, ठीक है। एंड प्रिडिक्टेबल प्रोमिसेस, और प्रिडिक्टेबल प्रोमिस जैसा कि अनुमान लगा सकते हो, प्रोमिस भी कर दी हैं कि इन्वेस्टिगेशन करेंगे हम, चलो हैव बीन मेड की जा चुकी है, इन्वेस्टिगेशन भी की जा चुकी है, वो बोल रहे हैं मंत्री लोग, ये तो बोलना ही पड़ता है। दीज स्टेप्स डू वेलकम, ये स्टेप्स हालांकि मतलब वेलकम करने चाहिए, इनके स्वागत है, हालांकि do little to change the image of, पर ये ना के बराबर चेंज कर रहे हैं इमेज ऑफ डेक्रिपिट्यूड। डेक्रिपिट्यूड का मतलब होता है वीकनेस, जिसपे जिसकी केयर ना की जा सके, बिल्कुल ही वीक, वीक सिस्टम। तो कह रहे हैं to change the image of decrepitude that marks, marks का मतलब एक तो मार्क लगाना भी होता है, निशान लगाना, और क्या होता है मार्क का मीनिंग बताइए, ठीक है, बताओ इतना, एक सेकेंड।
ये कहाँ थे हम, देखो this steps to do welcome, हालांकि इन स्टेप्स का welcome है पर ये ना के बराबर कोई चेंज ला सके। इमेज ऑफ डेक्रिपिट्यूड, ये जो भी कमजोरी है सिस्टम की, डेट मार्क्स, मार्क्स का मतलब एक निशान लगाना होता है, एक मार्क का मीनिंग क्या होता है, to represent a characteristic of a person, किसी की करेक्टरिस्टिक्स हो, किसी की विशेषता दिखाना। तो ये साफ साफ पॉलिसी ऑन पब्लिक सेफ्टी जो भी कंट्री में है उसकी साफ साफ विशेषता दिखाती है कि कितनी कमजोर है, ठीक है। And the generally ineffectual nature of inspection and certifications, तो कह रहे हैं इनइफेक्चुअल, इनइफेक्चुअल का मतलब क्या होता है, इनइफेक्चुअल मतलब जिसका कोई रिजल्ट ना आए, अच्छा रिजल्ट ना आए, इनइफेक्टिव है। इंस्पेक्शंस का और सर्टिफिकेशन, जो भी किसी भी होटल को सर्टिफाइड किया जाता है कि आप ठीक हो, आप में सारी सेफ्टी है, ये बिल्कुल ही इनफेक्शन है कि आप कर सकते हो, यहाँ काम चला सकते हो इस बिल्डिंग में, ये सब बिल्कुल ही इफेक्ट नहीं है, इसका रिजल्ट बिल्कुल नहीं है। Fire may be an accident, fire शायद एक्सीडेंट हो सकती है, but the idea of protocols, मान लिया फायर एक्सीडेंट हो सकती है पर जो रूल रेगुलेशन फॉलो करने वो भी तो नहीं होते हॉस्पिटल्स में, बिल्डिंग्स में। But the idea of protocols, protocols का मतलब होता है set of rules that should be followed in a ceremony, किसी भी सेरेमनी में जा रहे हो तो ये फॉलो करने हैं आपको, किसी ऑर्गेनाइजेशन में रूल्स फॉलो करने हैं। Is to, पर कह रहे हैं जो आइडिया है प्रोटोकॉल्स के, is to prevent it from having a devastating effect on lives and property. कह रहे हैं एक्सीडेंट हो सकती है मान लिया, पर प्रोटोकॉल्स जो होते हैं, रूल्स होते हैं, उनका क्या काम होना है, को प्रिवेंट करना है, prevent it from having a, prevent it, it किसके लिए यूज हुआ, फायर के लिए। Prevent it from having a devastating effect, devastating का मतलब क्या होता है, causing a lot of damage और डिस्ट्रक्शन, तबाही। कह रहे हैं जो प्रोटोकॉल्स रूल होने चाहिए उनको तो ये होना चाहिए ना कि बचाए इसको किस चीज़ से, कि ये लोगों की ज़िंदगी और प्रॉपर्टी ख़राब करने से इस आग से हम बच सकें, ठीक है। प्रिवेंट it from having, किसे रोके, प्रिवेंट का मतलब रोके, किसे, आग को, फ्रॉम हैविंग है, किस तरह के इफेक्ट लाने से, डिवास्टेटिंग इफेक्ट, जो डैमेज कर दे। It should be pointed out that after a fire in Rajkot last November, कह रहे हैं it should be pointed out, ये पॉइंट आउट किया जाना चाहिए क्या, आफ्टर ए, ये हुआ था राजकोट में हुआ था लास्ट नवंबर में, the Supreme Court took, Supreme Court ने क्या लिया था, सुओ मोटो। अच्छा सुओ मोटो, ये इस तरह के बेकार से वर्ड आते हैं, लैटिन वर्ड होते हैं, ठीक है। सुओ मोटो कोग्निजेंस, सुओ मोटो का मतलब क्या होता है, सुओ मतलब स्वयं, मोटो मतलब मोशन, खुद एक्शन लेना, action taken by जज without requesting from any party, जो जज खुद ही एक्शन ले लेता है, चाहे उस पास अथॉरिटी है यानी खुद ही एक्शन ले लेना। तो कह रहे हैं court took suo motu cognizance, cognizance का मतलब होता है अंडरस्टैंडिंग, नोटिस करना, कंसीडर करना कोई चीज़ वाइल जजिंग, जज करते हुए कोई चीज़ नोटिस करना, ध्यान रखना, ठीक है। तो जैसे बोल देते हैं जज ने कोग्निजेंस लिया मतलब इस क्रिमिनल का कि इसने चैरिटी भी बहुत की है तो इसकी सज़ा थोड़ी सी माफ़ कर देते हैं। तो कोई चीज़ अंडरस्टैंड करना, समझना, ध्यान देना, कंसीडर करना। तो कह रहे हैं suo motu cognizance of the incident Supreme Court ने खुद लिया था।
इस बात का ध्यान रखा था इस इंसिडेंट का, और डायरेक्शन इशू कर दी थी अपनी तरफ से। क्या, वन ऑफ विच, उनमें से क्या थी, was to task an officer, was to task, task का मतलब कि ऑफिस, टास्क यहाँ पे वर्ब है, ठीक है, नाउन नहीं है, कि एक ऑफिसर को वहाँ रखो with fire safety for each COVID nineteen hospital, ठीक है। ऑफिसर जो फायर सेफ्टी का मतलब जो भी ध्यान रखें कोविड नाइनटीन हॉस्पिटल में। States have only themselves to blame, और क्या क्या बातें बताई थी, states have to blame, states पे ही ब्लेम खुद को करना पड़ेगा अगर ये ऑफिसर्स इग्नोर करते हैं such guidelines and avoidable fires claim lives, और ऐसी फायर जिनको इग्नोर किया जाता है, ठीक है, और वो लाइफ्स को क्लेम करती हैं, मतलब ज़िंदगियां छीनती हैं लोगों की, ठीक है, दाव पे लगाती हैं, तो इसमें स्टेट्स खुद जिम्मेदार होगा। ये सब बातें कही थी सुप्रीम कोर्ट ने। Hospital fires are a distinct entity in the literature on safety, ठीक है, क्या कह रहे हैं, hospital fires are a distinct entity in the literature on safety. Literature का मतलब एक तो रचना होती है, किसी भी बड़े बड़े राइटर्स की रचनाएं, शेक्सपियर, कालिदास, बट एक लिटरेचर का मतलब होता है information written by experts. Distinct का मतलब बिल्कुल डिफरेंट, क्लियरली डिफरेंट। एंटिटी का मतलब कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी पॉलिसी जो सेपरेट काम करती है, apart from another, something that exist separately from other things. तो कह रहे हैं जो हॉस्पिटल की फायर है बिल्कुल ही अलग है in the literature on safety, जो भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है सेफ्टी के बेस में, क्यों बिल्कुल ही अलग चीज़ है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर जो यहाँ आग फैलती है बिल्कुल अलग है सेफ्टी के जो भी इंफॉर्मेशन हैं उसके ऊपर, उसके अकॉर्डिंग, ठीक है, जो भी सेफ्टी के लिए इंफॉर्मेशन लिखी गई है कि ये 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 करना चाहिए, ये करना चाहिए, क्यों यहाँ पर बहुत गड़बड़ है। यहाँ पे ऑक्सीजन के सिलेंडर पड़े रहते हैं, ठीक है, ऑक्सीजन का काम क्या है, किसी भी चीज़ जो ऑक्सीजन खुद तो जलती नहीं है पर आसपास इसमें प्रॉपर्टी होती है, आसपास के लोगों को जल्दी आग पकड़वा देती है, ये ऑक्सीजन का ये काम है। तो यहाँ ऑक्सीजन है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो कह रहे हैं since the presence of incapacitated patients, क्यों अलग क्यों है, इसकी सेफ्टी के रूल्स होने चाहिए, क्योंकि यहाँ पे इनकैपेसिटेटेड पेशेंट्स हैं। इनकैपेसिटेटेड मतलब अनेबल टू मूव, इनकैपेबल, ऐसे पेशेंट्स हैं जो खुद पेशेंट्स हैं जो हिल ही नहीं सकते बेचारे। ऑक्सीजन सुफ्यूज, सुफ्यूज का मतलब होता है स्प्रेड होना, फैलना। ऑक्सीजन सुफ्यूज इन्वायरमेंट, पूरे इन्वायरमेंट में ऑक्सीजन फैली हुई है। प्लेंटी ऑफ एसी, बहुत सारे एसीज हैं। And lack of sufficient physical space, और फिजिकल स्पेस भी नहीं है घूमने के लिए। That creates a devastating combination. और ये एक ऐसा डिवास्टेटिंग अभी आया था ना word, causing a lot of damage, तो ये एक ऐसा कॉम्बिनेशन बना देता है व्हेन डिजास्टर स्ट्राइक, जब डिजास्टर होता है, आग इस तरह भड़कती है, तो ये बहुत ज़्यादा खतरनाक चीज़ें और ज़्यादा डिवास्टेटिंग कॉम्बिनेशन है इन सब चीज़ों का। तो हॉस्पिटल का तो इसकी गाइडलाइंस तो बिल्कुल ही लिटरेचर, इसकी इंफॉर्मेशन जो भी लिखी है अलग ही होनी चाहिए, इसलिए कह रहे हैं डिस्टिंक्ट एंटिटी है हॉस्पिटल, ठीक है।
क्लियर है? करें आगे। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट गाइडलाइंस, तो ये एनडीएम में नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट गाइडलाइंस हैं, ये क्या कहती हैं? Of 2016 issued by the NDMA, इन्हीं के द्वारा ये जो कह रहे हैं, ठीक है। एड्रेस दीज करैक्टरिस्टिक्स, चलिए तो ये जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है, इन्होंने क्या मतलब एड्रेस किए थे, ये दीज करैक्टरिस्टिक इशू की थी इन्होंने कोई गाइडलाइंस, ठीक है, बाय द एनडीएमए address these characteristic. Address का मतलब वही होता है किसी टॉपिक से डील करना, ठीक है, कल भी हमने बात की थी एड्रेस। एड्रेस दीज करैक्टरिस्टिक, ये जो भी विशेषताएं हैं इन्होंने क्या कहते हैं गाइडलाइंस इशू की थी विद रिकमेंडेशन, इन्होंने क्या अपने सुझाव दिए थे on infrastructure and systemic improvements. Infrastructure सही होना चाहिए, जो अंदर का इंफ्रास्ट्रक्चर होता है किसी भी हॉस्पिटल किसी भी बिल्डिंग, और systemic improvements, complete improvements whole system पे, from comparative to ultimate safety. इन्होंने कहा था कंपैरेटिव से अल्टीमेट सेफ्टी करो। कंपैरेटिव का मतलब क्या होता है कि हम नॉर्मल से थोड़ा सा सही, कि हम तो ये नॉर्मल है इससे थोड़ा हम कंपैरिजन में सही कर दिया। अल्टीमेट क्या होता है फाइनल, दी बेस्ट सेफ्टी के रूल्स होने चाहिए। इन्होंने रिकमेंडेशन दी थी 2016 में to reduce the risk of deadly fires, ताकि ये डेडली फायर्स का रिस्क रुक सके, घातक आग है जो ये, ठीक है। फायर वैसे तो देखो बच्चे क्या होती है, अनकाउंटेबल होती है अगर सिंपल एक फायर की यूज़ करें, और जब आग भड़क जाती है, कैंप फायर, पूरी आग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को ख़राब कर दे, जंगल में फैल जाए, तो फायर्स भी यूज़ होता है। Yet it is clear that, फिर भी कह रहे हैं it is clear that even some of the basic recommendation such as the availability of open space to move patients in an emergency are beyond the scope of legacy building. कह रहे हैं फिर भी ये बात साफ है कि जो बेसिक रिकमेंडेशन है कौन कौन सी, ओपन स्पेस होना चाहिए पेशेंट्स को मूव करने के लिए, कि वो ओपन स्पेस तो हो भागने वागने के लिए इमरजेंसी में। तो ये सारे बियॉन्ड हैं, are beyond the scope of legacy building. Legacy क्या होता है, लीगेसी क्या होता है आपकी, मतलब जो पहले से मतलब कोई मर गया और आपको पैसे मिल गए, ठीक है, लीगेसी चलती आ रही है जो बहुत पुराने टाइम से। तो ये कह रहे हैं जो भी ये लीगेसी है, विरासत है, बिल्डिंग है जो बनी हुई है अदर पर्पजेज के बने लिए, ये तो बिल्कुल ही इस बियॉन्ड द स्कोप ऑफ, तो ये सारी चीज़ें लीगे, लीगेसी बिल्डिंग के स्कोप के बाहर हैं ये तो, ठीक है। जो पर, किसी और पर्पज़ के लिए बनाई गई थी उन्हें हॉस्पिटल में कन्वर्ट कर दिया, बहुत पुरानी बिल्डिंग्स हैं, ठीक है, तो ऐसा तो वहाँ हो नहीं पाएगा। अब कह रहे हैं what is feasible is for, तो क्या प्रैक्टिकल है, is for expert to assess the quality of infrastructure. Assess का मतलब क्या होता है, मूल्यांकन कर रहे हो आप इस चीज़ का, टू जज द क्वालिटी और इम्प्रूवमेंट ऑफ समथिंग, ठीक है। तो कह रहे हैं कम से कम प्रैक्टिकल ये तो है, चलो उन बिल्डिंग्स को नहीं किया जा सकता जो कि बहुत पुरानी बनी हुई है, but what is practical for expert to assess the quality of infrastructure, की इंफ्रास्ट्रक्चर की क्वालिटी क्या है स्पेसिफिकली, विशेषकर कौन कौन सी बातें, इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन, जो भी वहाँ बिजली वगैरह की फिटिंग है वो कैसी होगी, आग पकड़ सकता है उससे भी। Ensuring the retrofitting of structures, retrofitting का मतलब री, रेट्रोफिटिंग का मतलब क्या होता है कि आप क्या कर रहे हो वहाँ पर, to furnish with new parts, कुछ उसमें क्वालिटी को इम्प्रूव कर रहे हो, कुछ न्यू पार्ट्स लगा रहे हो पुरानी किसी मशीन में, तो रेट्रोफिटिंग की जाए स्ट्रक्चर्स की with flame retardant materials. Retardant का मतलब ही क्या होता है, किसी की ग्रोथ को स्लो कर देना। तो रिटार्डेंट एक ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो क्या करते हैं, prevent the outbreak of fire, जो फायर का एकदम से बुझना होता है उन्हें बुझाने में जो मदद करते हैं ऐसे मटेरियल। तो कह रहे हैं जो फ्लेम ऐसे रेट्रोफिटिंग ऑफ स्ट्रक्चर किया जाए, ठीक है, मशीन में विद फ्लेम रिटार्डेंट मटेरियल्स, वहाँ पे फ्लेम आग को बुझाने वाले मटेरियल्स हों। And triaging of patient to reduce crowding, triaging of patients, ये वर्ड हॉस्पिटल लाइन में यूज़ होता है, इसका मीनिंग क्या होता है, जैसे कोई बीमार है पेशेंट, बहुत ज़्यादा बीमार है, उसे पहले एडमिट करो, जो कम है उसे बाद में देखो, तो इससे भीड़ नहीं होगी और पेशेंट की जान भी बच जाएगी। The process of examining patients who needs treatment first, triaging of patient to reduce crowding, ठीक है। रेक्योरिंग इन्फर्नोस, बार बार होने वाले ये इन्फर्नोस, बार बार ये जो आग बार बार भड़क रही है, infernos happening many times recurring, ठीक है। तो ये जो अनकंट्रोल्ड फायर है बार बार हो रहा है इसका, ठीक है, पार्टिसिपल कहेंगे इसे। Should also convince states that they must create scientifically design public health facilities. तो कह रहे हैं रिक्योरिंग इंश्योरेंस, ये जो बार बार होने वाली ये जो अनकंट्रोल्ड फायर है, शुड ऑल्सो कन्विंस स्टेट, ये करना चाहिए स्टेट को कन्विंस। कन्विंस का मतलब सिंपली मनाना, to persuade someone that they must create, राजी करना कि scientifically design public health facility बनाए जो साइंटिफिकली डिजाइंड हो, अच्छे उसमें क्या कहते हैं इक्विपमेंट्स हो, आग से बचने की फैसिलिटी हो। That meet the need of populous cities, जो पॉपुलस पॉपुलेशन वाली सिटी है उनकी रिक्वायरमेंट पे मेल खाए, ताकि जो भीड़ भड़ाक वाले इलाके हैं उनमें वो ऐसे ना इनके आग के चपेट में आ जाए। रिवर्सिंग द पॉलिसी ऑफ, और क्या रिवर्स करते हुए, क्या अपोज करते हुए ऐसी पॉलिसी को, policy of leaving this crucial function largely to for profit entities. तो कह रहे हैं उन पॉलिसी को बदलो जो ये क्रूशियल इंपॉर्टेंट फंक्शन है। लार्जली का मतलब क्या होता है, लार्जली का मतलब कंप्लीटली, ग्रेट डिग्री, जो प्रॉफिट एंटिटीज़ के लिए बनाया गया है उन सारी पॉलिसी को चेंज कर दो। फॉर प्रॉफिट एंटिटीज़ कौन सी होती हैं, जो सिर्फ मनी के लिए काम करती हैं, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिट के लिए, operating with the goal of making money. तो ये जो पहले पॉलिसी बनाई गई हैं कि भाई इंपॉर्टेंट की प्रॉफिट के लिए जो बिल्डिंगें तैयार की गई हैं, चाहे वो बिल्कुल ही कंजस्टेड हैं चाहे कैसी हैं, पर पैसा आ रहा है, तो ये कह रहे हैं उनकी पॉलिसी को बदलना पड़ेगा।
वेयर द इम्पेरेटिव, जहाँ नेसेसरी क्या होना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या होना चाहिए, इम्पेरेटिव क्या होना चाहिए, to cure, where imperative to cure is often, जहाँ पर important imperative to cure is often pitted against cost and profit concern, जहाँ पे ज़रूरी है इलाज वो किसके पिटेड अगेंस्ट हो जाता है। पिट का मतलब गड्ढा, गड्ढा होता है ना पिट का मतलब, पिटेड अगेंस्ट का मतलब होता है कंपटीशन में, अपोजिशन में। तो जहाँ पे इलाज ज़रूरी होना चाहिए वो किसके खिलाफ अपोजिट में खड़ा हो जाता है और कंपटीशन में खड़ा हो जाता है, कीमत और प्रॉफिट कंसर्न्स। जहाँ पे बिल्डिंग की कॉस्ट की बात कर देंगे लोग, प्रॉफिट नहीं होगा हम ऐसे ऐसे करेंगे तो कि इतना मतलब हम ओपन स्पेस बनाएंगे तो, तो ये सारी चीज़ें बीच में आ जाती हैं, पब्लिक की सेफ्टी बाद में आती है, तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखना चाहिए। तो पिटेड अगेंस्ट वर्ड अच्छा आ गया, कंपटीशन में किसी के साथ, ठीक है, अपोजिशन में किसी के खिलाफ खड़े होना। चलिए आप ये रीड कर सकते हैं। अच्छा समझ आया होगा तो आप वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि हम मोटिवेट हों और डेली आपके लिए बना सकें। Thank you.